उम्म नमाश शिवाय हर हर महादेव। तीन ऐसे लोगों के बारे में बताया गया है जो किसी भी परिश्थिती का सामना आसानी से कर सकते हैं। पारत में दी गई एक कथा के अनुसार पांडों के वनवास के दोरान एक बार खुद यम्राज ने युधिश्थिर की बुद्धिमानी की परिक्षा लेनी चाही। इसी उदेश्य से यम्राज ने यक्ष का रूप धारं कर लिया। यक्ष रूपी यम्राज ने सरोवर के पास एक एक करके सभी पांडों की परिक्षा ले। जिसमें पार न करने की वजह से युधिश्थिर को छोड़ करके बाकी चाहरो पांडों सरोवर के पास मृत पड़े थे। जब युधिश्थिर ने अपने सभी भायों को मरा हुआ पाया तब यक्ष से उनको जीवित करने को कहा। यक्ष ने ऐसा करने के लिए युधिश्थिर के सामने एक शर्ट रखी। शर्ट यह थी कि धर्म युधिश्थिर से कुछ सवाल करेंगे और अगर युधिश्थिर ने उनके सही जबाब दे दिये तो वह यक्ष उसने सभी भायों को जीवित कर देगा यानि कि सभी भायो के जिवित हो जाएंगे ऐसी वीपरित परिस्थिती में भी युधिष्ठिर ने अपनी बुद्धिमानी से यक्ष की परिक्षा पार कर ली और अपने सभी भायों को फिर से जिवित करा लिया इसलिए कहते हैं कि बुद्धिमान मनुष्य अपनी सूजबूच से हर परेशानी का हल निकाल सकता है वो विचलित नहीं होता है जो बुद्धिमान होता है दूसरी बात पहले ही कौरोवंश के विनाश की बात कह चुके थे विद्वान विदूर जी हां विद्वान लोग भी किसी भी तरह की परिस्थिती से बाहर निकल जाते हैं कहा जाता है कि जब दुर योधन को देखते ही धृतराष्ट्र को उसका त्या कर देने की सलाह दी थी वह जान गये थे समझ गये थे कि यह बालक ही कौरोववंस के विनाश का कारण बनेगा इसके अलावा विदूर ने जीवन भर अपने विद्वान होने के प्रमार दिये हैं वे हर समय धृतराष्ट् लेकिन आप विदूर को आज भी पढ़ते हैं या जानते हैं तो उनकी नीतियों को मानते हैं क्यों क्योंकि विद्वान थे और विद्वान कहीं भी चमकते हैं इसके अलावा पांडवों को हर परिस्थिती में बचाया श्री कृष्ण की नीतियों ने श्री कृष्ण एक पांडवों को हर वक्त सहायता की अगर पांडवों के पास श्री कृष्ण के जैसे नीतिकार न होते तो शायद पांडव युद्ध में कभी विजई नहीं हो पाते उसी तरह से नीतियों को जानने वाले और उनका पालन करने वाले व्यक्ति के सामने कैसी भी परेशानी आ जा तो वो हर तरह की परिष्थिति का सामना कर सकता है ध्यान रख लें बुद्धिमान विद्वान और निती शास्त्र में निपुन व्यक्ति हर तरह की मुसीबत का सामना कर सकता है तो इसलिए ये तीनों चीजों का ज्यान हमें जरूर लेना चाहिए हमारे जीवन के लिए काम आ जरूर दें क्योंकि आपकी प्रतिक्रिया हमारे लिए वेलुएबल होती है हम आपके लिए नई वीडियो ले करके आप से मिलेंगे तब तक आप सभी खुश रहें आनंदित रहें प्रेम से बोलें हर हर महादेव